नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे विशेष कार्यक्रम कालचक्र में और मैं हूं आपके साथ आरज़ू दुबे। आपके दिन भर के हाल के बारे में समझेंगे कि आज का दिन आपका कैसा बीतने वाला है Acharya Himanshu Upmanyu जी के माध्यम से। जी हाँ आचार्य जी, राधे राधे।
राधे राधे। राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तदतुल्यम राम नाम वरानने। आप सभी को राधे राधे।
आचार्य जी, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज की tithi, नक्षत्र, साथ ही आप बताइए कि rahu kaal और गुलिक काल का समय क्या है।
दिन है गुरुवार का और आज tithi है चतुर्थी tithi, जो कि बारह बजकर पच्चीस मिनट तक रहने वाली है। और आज स्वाति नक्षत्र है सात बजकर बारह मिनट प्रातः काल तक। और आज का rahu kaal है नौ बजकर बीस मिनट से दस बजकर तैतालीस मिनट तक। और आज का गुलिक काल का समय है छह बजकर इकतीस मिनट से सात बजकर पचपन मिनट प्रातः काल में। आज माता कुष्मांडा का दिन है। मैं बता दूं आप दर्शकों को, माता कुष्मांडा का जो मंदिर है वह कानपुर के घाटमपुर परिक्षेत्र में है। तो माता कुष्मांडा के चरणों का स्मरण करें और आज के दिन उनसे प्रार्थना करें, आपके जीवन के सभी मनोरथ सिद्ध हो जाएंगे और भगवती की कृपा आप पर निश्चित ही होगी।
तो आचार्य जी, अब बात कर लेते हैं राशिफल के बारे में कि आज का दिन हमारे जातकों के लिए कैसा जाने वाला है। पहली तीन राशि हम सबसे पहले ले लेते हैं, मेष, वृषभ और मिथुन।
जी, मेष राशि के जातकों के लिए मैं बता दूं, आज के दिन भय, चिंता और द्रव्य की समस्या, इसके कारण आज के दिन आप परेशान रह सकते हैं। आर्थिक तौर पर आज के दिन आपके साथ समस्याएं सामने आने वाली हैं, लेकिन सुख के कुछ पल भी आपकी राशि के जातकों को मिल सकते हैं। इसमें कोई दो राय मुझे नहीं समझ में आती है। तो आपको चाहिए कि अपनों के साथ थोड़ा सा प्रयास करें और सुख की अनुभूति करें, अन्यथा आज का दिन आपका विषम परिस्थितियों में और चिंताओं से घिरा रह सकता है। अब बात कर लें इस क्रम में अगर वृष राशि के जातकों के बारे में, तो वृष राशि के जो जातक हैं, मैं बता दूं आज के दिन आपकी पदोन्नति हो जाए ऐसे योग मुझे बनते हुए दिख रहे हैं। तो आपको चाहिए कि आप प्रयास करें, अपने ऑफिस में थोड़ा सा अपना सोर्स लगाएं और अपने कार्य को बेहतर कर लें, जिससे आपके प्रमोशन के अवसर निश्चित ही आपके लिए लाभकारी साबित हो जाएं। लेकिन इसके साथ ही एक और चीज है जो आपके लिए अच्छी है। आज के दिन आपका आपकी जो शारीरिक स्थितियां हैं मुझे अच्छी रहती हुई दिखाई दे रही हैं। शारीरिक तौर पर आप इतने बेहतर होंगे कि अपने कार्यों को संपादित कर पाएंगे। तो अपने प्लान को आज के दिन एग्जीक्यूट करें और सफलता पा जाएं। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि के जातकों के बारे में। मिथुन राशि के जो जातक हैं, मैं उनके लिए बता दूं, आज के दिन धन का कष्ट, स्थान का कष्ट, अर्थात जहां कार्य कर रहे हैं वहां आज के दिन ऑफिस में आपका दिन अच्छा व्यतीत होता हुआ मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। व्यापार में तो अधिक कष्ट की मुझे स्थितियां बनती हुई दिखाई दे रही हैं।
और साथ ही शारीरिक तौर पर भी आज के दिन मिथुन राशि के जातक परेशान रहने वाले हैं। ऐसी परिस्थितियां मुझे उनके लिए बनती हुई दिखाई दे रही हैं।
आचार्य जी, क्रम में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कर्क, सिंह और कन्या राशि वालों के बारे में।
जी, कर्क राशि के मैं जातकों को बता दूं, आज के दिन मन भ्रमित और आशंकित है। मन में कोई भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो गई है जिसके कारण कर्क राशि के जातक परेशान हैं, लेकिन उनके लिए आज के दिन अनेक खुशियां और सभी की प्रशंसा इंतजार कर रही है। अगर वह मेहनत करते हैं तो निश्चित ही आज के दिन लोग आपकी प्रशंसा करने वाले हैं। यह परिस्थितियां मुझे आपकी राशि के जातकों के लिए अधिक बेहतर बनती हुई दिखाई दे रही हैं। अब बात कर लूं अगर इसी क्रम में सिंह राशि के बारे में, तो सिंह राशि के जातकों को मेरी सलाह है कि आज के दिन कोई यात्रा ना करें, क्योंकि मार्ग में आपको कष्ट प्राप्त हो जाएगा। ऐसे ग्रह योग मुझे बनते हुए दिख रहे हैं और साथ ही रास्ता चलते किसी से लड़ाई विवाद हो जाए तो ऐसे भी ग्रह योग मुझे सिंह राशि के जातकों के लिए बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर आप यात्रा से बचते हैं तो आज के दिन आपका रोजगार बहुत फलने फूलने वाला है और निश्चित ही रोजगार में आपके नए सफलता के मार्ग भी खुलने वाले हैं। अब बात कर लें अगर इस क्रम में कन्या राशि के जातकों के बारे में, तो बता दूं कन्या राशि के जो जातक हैं आज के दिन धन का नुकसान उन्हें हो सकता है, लेकिन धन का नुकसान तब होगा जब आप असावधान हो जाएंगे। सावधानी नहीं रखेंगे तो ही आपको धन का नुकसान होगा, अन्यथा आज के दिन आपको अगर यात्रा करनी पड़ जाए तो बिना किसी संदेह के उस यात्रा को स्वीकार करके यात्रा कर ले, वह यात्रा आपके लिए लाभकारी होगी। और आज के दिन आपके घर में कोई शुभ कार्य भी संपादित हो सकता है और आपकी जो जीवन संगनी है वह आज के दिन कोई सुखद समाचार आपको सुना सकती हैं। ऐसे ग्रह योग मुझे आपकी राशि के जातकों के लिए निरंतर आज के दिन बनते हुए दिखाई दे रहे हैं।
तुला, वृश्चिक और धनु राशि वालों के बारे में बताइए कि क्या कुछ खास है आज उनके।
जी, अब बात कर लेते हैं तुला राशि के जातकों के बारे में। तुला राशि के जातकों को मैं बता दूं कि आज के दिन आपका भाग्य ही आपको बचा सकता है, क्योंकि आपके जो शत्रु हैं वह बहुत ही तीक्ष्ण बुद्धि के लोग हैं, जो ऐसी संरचना आपके आसपास करने वाले हैं कि आप उसमें फंस जाएं। शारीरिक स्थितियां भी मुझे आपकी अच्छी नहीं समझ में आ रही हैं, तो प्रयास करें कि इन परिस्थितियों से आप जितनी युक्ति लगाकर निकल सकते हैं निकल जाए, भाग्य आपके साथ है। हाँ, रोजगार और व्यापार में निश्चित ही आपको कुछ समस्याएं आज के दिन आती हुई मुझे दिखाई दे रही हैं, लेकिन अब भाग्य पर भरोसा करें और मेहनत करें, आप सफल हो जाएंगे। अब बात कर ले वृश्चिक राशि के जातकों के बारे में, तो वृश्चिक राशि के जो जातक हैं मैं बता दूं आज के दिन वह अपने धन का खर्च अपनी संतान पर करने वाले हैं, किसी कष्ट के कारण नहीं, किसी सुख के कारण। आज के दिन आपकी संतान कोई ऐसा कार्य कर सकती है जिससे आपका मन प्रसन्न हो जाए, आपके परिवार के सभी लोग प्रसन्न हो जाएं और ऐसे कार्य में आप हृदय को खोल करके धन का खर्च कर दे। और आज के दिन आपकी मुलाकात किसी संत से हो जाए, ऐसे मुझे ग्रह योग आपकी राशि के जातकों के लिए आज के दिन बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब बात कर लेते हैं धनुराशि के बारे में। तो धनुराशि के जो जातक हैं आज के दिन उन्हें वाहन आदि चलाने से बचना चाहिए, क्योंकि अगर वह कोई वाहन चला रहे हैं और सावधान नहीं है तो उनके लिए परिस्थितियां मुझे अच्छी नहीं समझ में आती है। आज के दिन आपके अपने भी आपके विरुद्ध जा सकते हैं। घर में कोई शुभ कार्य हो रहा है तो निश्चित ही आप अपनों के विरोध का सामना कर सकते हैं, तो आपको तैयार हो जाना चाहिए ऐसी परिस्थिति में अपनों के विरोध का सामना करने के लिए। कुछ शुभ कार्य के भी क्षण आज के दिन आपके जीवन में बनते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं।
आखिरी तीन राशियों के बारे में आचार्य जी बात कर लेते हैं। मकर, कुंभ और मीन राशि वालों के बारे में बताइए कि आज क्या कुछ खास होने वाला है इनके दिन में।
जी, मकर राशि के जातकों के लिए बता दूं, आज के दिन आप अगर किसी से प्रेम करते हैं तो प्रेम में वियोग का दिन है आपके लिए। आप जिससे भी प्रेम कर रहे हैं वो आपसे दूर जा सकता है, ऐसे ग्रह योग हैं। रोग की स्थिति भी आपके लिए बन रही है, लेकिन आज के दिन में आपके लिए कुछ अच्छा भी है, थोड़ा नहीं बहुत सारा अच्छा है। आज का दिन आपका व्यापार और रोजगार में बहुत अच्छा व्यतीत होगा, लेकिन मेहनत करनी होगी आपको अपने व्यापार के लिए, तो निश्चित ही सफलता आपके कदम चूमेगी। अब बात कर लें अगर कुंभ राशि के जातकों के बारे में, तो कुंभ राशि के जातकों को मैं बता दूं, आज के दिन अपनी दिनचर्या पर नियंत्रण कर लीजिए, अन्यथा आप अपने शारीरिक कष्ट से परेशान रह सकते हैं। और शारीरिक कष्ट से बाहर निकलने पर आपको बता दूं कि आज अपने बोलचाल और भाषा में संतुलन रखें, क्योंकि जितने आप अपने शब्दों में संतुलन रखेंगे उतना ही आपका जीवन संतुलित रहेगा और आपको सुख की अनुभूति होने के साथ ही धन की प्राप्ति भी हो जाएगी। लेकिन ये कब? जब आप स्वयं पर नियंत्रण रखेंगे, चाहे वह आपके जीवन यापन पर हो चाहे अपनी जिह्वा पर हो, तो आपके लिए दिन अच्छा बन सकता है, लेकिन शर्त एक है, नियंत्रण। अब बात कर लें अगर मीन राशि के जातकों के बारे में, तो मीन राशि के जातकों को आज अनिच्छा के साथ यात्रा करनी पड़ सकती है। मन नहीं है पर यात्रा करनी पड़ेगी। ऐसी परिस्थितियां मुझे मीन राशि के जातकों के लिए बनती हुई दिखाई दे रही हैं। दुर्घटना के योग है, क्योंकि मन नहीं है तो दुर्घटना घटित हो सकती है। मन भले ही ना हो लेकिन मार्ग से अपने नेत्र ना हटने दे, क्योंकि दुर्घटना के लिए कहा जाता है सावधानी हटने पर दुर्घटना घटित हो जाती है। सावधान रहें, सतर्क रहें और अपने इस दिन को अच्छे से व्यतीत कर लें। हाँ, धन का खर्च एक आज के दिन बड़ी समस्या के रूप में भी आपके सामने उत्पन्न हो सकता है। ऐसे ग्रह योग मीन राशि के जातकों के लिए आज बनते हुए दिखाई दे रहे हैं।
राशिफल की बात हो गई आचार्य जी, अब बताइए आज के abhijeet muhurt का समय कब है?
जी, आज के abhijeet muhurt का समय है ग्यारह बजकर तैतालीस मिनट से बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक। नवरात्र का पुण्य समय है, भगवती सभी के घर में विराज चुकी हैं, तो यह समय अत्यंत लाभकारी हो जाएगा।
और आपके जीवन की सभी जो भी मांगलिक कार्य हैं, जो भी शुभ कार्य हैं, समय पर कर लेने पर अनंत गुना आपको लाभ प्रदान करेंगे।
जी आचार्य जी, आज जिन लोगों का जन्मदिन है, मैरिज एनिवर्सरी है, फिर कोई भी खास अवसर, या फिर मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगी कि आज जिनका राशिफल अच्छा नहीं है उनके लिए क्या उपाय है?
मैं उनके लिए बता दूं, आज के दिन कुम्हड़े की बनी हुई मिठाई या पीले रंग की जो मिठाइयां हैं उसका भोग केसर डाल करके भगवती के चरणों में लगा दें, आपकी सभी समस्याओं का निवारण स्वतः ही हो जाएगा।
जी तो चलिए आज के लिए कालचक्र में बस इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नए विषय के साथ, आपके दिन भर के राशियों के हाल के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और बेहद खुश रहिए। आचार्य जी शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए।
राधे राधे।
राधे राधे, नमस्कार।